Awesome, so welcome to this video. इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या intraday trading आपके लिए सही ट्रेडिंग है या नहीं, क्या आपको इंट्राडे करना चाहिए या नहीं, या फिर मैं ये बता सकता हूं कि इन 11 टाइप के लोगों को इंट्राडे नहीं करना चाहिए और इन 6 या 7 टाइप के लोगों को इंट्राडे करना चाहिए। ये जानने में सीखने में आपको इंटरेस्ट है तो मेक श्योर आप पूरा वीडियो देखिएगा। ऑसम, सो आपको हाँ चालू करने से पहले आ, शायद आपको पहले 11 पॉइंट देख करके ये लग सकता है कि अरे अरे ये तो मेरे लिए है ही नहीं, ये तो मेरे लिए है ही नहीं, मतलब सर आप क्या बोल रहे हो, किसी को भी इंट्राडे नहीं करना चाहिए, ये फीलिंग आ सकता है, ठीक है। लेकिन लास्ट का जो मैं 7 पॉइंट बताऊंगा, जो जिन लोगों को इंट्राडे करना चाहिए वो देखने के बाद में you will be neutralised, okay fine, कुछ वीडियो खत्म होने के बाद में कुछ सीखा, कुछ जाना, and that was not a negative about intraday, but it's just a realistic perspective, because as a businessman मेरा काम पॉजिटिविटी फैलाना नहीं है, <laughs> मेरा काम है रियल एग्जीक्यूटेबल स्ट्रैटेजी देना। हाँ, so my job, my full time job is to execute things, and same चीज मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, रियलिस्टिक टॉक करूंगा, रियलिस्टिक बात करूंगा। ऑसम, चलो ग्रेट। सो सबसे पहला पॉइंट, किसे नहीं करना चाहिए intraday? Busy working professional 9 to 6। अगर आप ऑफिस में जाते हो, बहुत बिजी रहते हो, काम रहता है आपको, जॉब है, तो वो केस में आप इंट्राडे नहीं कर पाओगे अभी के लिए। मे बी आप, आप खुद सीख करके घर में किसी को सिखा सकते हो, but then if you are busy, so फिर उसमें क्या होता है, डिसिप्लिन मेंटेन नहीं होती है। फॉर एग्जांपल आप कुछ भी फॉलो कर लो, आरएसआई फॉलो करो, बुलिंजर बैंड फॉलो करो, मूविंग एवरेज फॉलो करो, मैकडी फॉलो करो, स्टोकास्टिक फॉलो करो, कुछ ना कुछ तो फॉलो करोगे ना, तो वो फॉलो करने के लिए आपको मार्केट में बैठना पड़ेगा। या तो आपके पास कोई माइक्रो intraday strategy होनी चाहिए जो 10 मिनट में या 15 मिनट में ट्रेडिंग खत्म कर दे, बट इंट्राडे का मतलब होता है 9:15 से 3:30 जॉब नहीं कर सकते। इसके बाद में Busy Self Employed, अगर आपका खुद का बिजनेस है, आप डॉक्टर हो, लॉयर हो, आपके पास रेगुलरली क्लाइंट्स आते रहते हैं, आपका कुछ ना कुछ काम होता है, आप फोकस से बैठ नहीं सकते हो, तो आपके लिए इंट्राडे नहीं है। इसके बाद में अगर आपके लाइफ में बहुत सारे Personal Issues चल रहे हैं, रिलेशनशिप इश्यूज चल रहे हैं, झगड़े चल रहे हैं, तो वो केस में आप intraday trading मत करो। Because क्या होता है, जब पर्सनल लाइफ हम ट्रेडिंग में लेके ही आने वाले हैं, it's basically practically not possible कि आप पर्सनल लाइफ में मेस चल रहा है और ट्रेडिंग में मेस ना हो। सो, अगर पर्सनल लाइफ में इश्यूज है वो हम ट्रेडिंग में लेके ही आने वाले हैं, सो वो केस में I will recommend you कि आप कुछ देर, कुछ टाइम के लिए आप ट्रेडिंग को बंद कर सकते हो या पॉज कर सकते हो, एक बार लाइफ को सॉर्ट आउट करके वापस ट्रेडिंग में आ सकते हो।
Harsh truth but reality of life. इसके बाद में हेल्थ इश्यूज, अगर आपको कोई बहुत बीमारी है, काफ़ी लोग हमारे पास मेल आते हैं हमें that sir मुझे ये बीमारी है बट मुझे घर चलाना है तो मुझे intraday trading करना है। सी पॉजिटिविटी इज गुड, लेकिन intraday trading is a deep skill to learn and to execute. Decision making should be really fast. और जब डीप स्किल है, डिसीजन मेकिंग बहुत फास्ट है, आपको एक क्विक एथलीट के जैसे ट्रेड करना है, तो वो केस में पहले हेल्थ इश्यूज को थोड़े से ठीक करके बाद में ट्रेडिंग में आओगे तो ज़्यादा बेटर है। इसके बाद में पुअर स्लीप, अगर आपका नींद ठीक नहीं होती है, अगेन बहुत छोटे पॉइंट लग रहे हैं बट जब आप साइकोलॉजिकली एंड साइंटिफिकली इस बात को स्टडी करोगे देन यू विल रियलाइज हाँ यार सिद्धार्थ तो सही बोल रहा है, बिकॉज मैं ये साइंस से आ रहा हूं। जब आपका ब्रेन में ब्रेन फॉग होगा, वो उसके साथ में आप ट्रेडिंग करोगे तो जो डिसीजन मेकिंग स्किल होगा वो खराब होगा। आज के टाइम पे साइंस बहुत ही अच्छे से ये समझा रहा है, एक्सप्लेन कर रहा है that why sleep is one of the most important medicine. The word is medicine. Hmm? So it has a direct connection with your money in intraday. इसके बाद में if you are very beginner, ये मैंने काफी बार वीडियो में बोला है that if you are very beginner into stock market, if you are very beginner into trading, first make some money on daily chart और वीकली चार्ट। थोड़ा सा स्विंग ट्रेडिंग करके, पोजिशनल ट्रेडिंग करके पैसे बनाओ, पैसे बनाओ, पैसे बनाओ, पैसे बनाओ, पैसे बनाओ, उसके बाद में आकर के intraday trading करो। पैसे से मेरे को याद आया, अगर आप मुझे नहीं जानते हो तो my name is Siddharth Bhanushali and we are on a mission of impacting 1 crore family by 2025। Passbook में एंट्री आना चाहिए 1 करोड़ लोगों के घर में, हम्म, 1 करोड़ घर में बेसिकली। सो इसलिए मैं हर फ्राइडे को इस तरीके से कुछ ना कुछ वीडियो बनाता हूँ, कभी स्ट्रैटेजी देता हूँ, कभी एग्जीक्यूटिबल स्ट्रैटेजी देता हूँ, कभी नॉलेज देता हूँ, कभी इस तरीके की चीजें देता हूँ जो आप लोगों को लाइफ में रियली प्रैक्टिकली काम आए। आगे चलूँ? चलो ग्रेट। सो बेसिकली अगर आप बिल्कुल बहुत ही नए हो तो इंट्राडे में मत जाओ, बहुत ही फैंसी लगता है, बहुत ही ऐसा यूफोरिक मजा वाला चीज लगता है, but it's a hard core business, ठीक है। ये ऐसा होता है कि सीधा हम इंटरनेशनल खेलने चले गए क्रिकेट, विराट कोहली के सामने बॉलिंग कर रहे हैं, पहला गली में खेलो, रणजी खेलो, इजी क्रिकेट खेलो, उसके बाद में इंटरनेशनल लेवल पे जाओ। सो पहले if you are beginner I see, और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात, और ये मैं काफी बार जो लोग हमारे पास सीखना आते हैं उनको बोलता हूं that what I am speaking is my experience, it's not the ultimate truth. What I am speaking is not Bhagavad Gita. Bhagavad Gita is behind me. I am speaking is my experience.
मैं अपना खुद का सच बोल रहा हूं, हम्म, जो मैं कर रहा हूं दिखा रहा हूं, जो मैं कर रहा हूं दे रहा हूं, जो मैं सोचता हूं बता रहा हूं, जो मेरे बिलीफ सिस्टम है वो आपको एक्सप्लेन करता हूं, रीजंस बताता हूं, लॉजिक बताता हूं, एडवांटेज बताता हूं, डिसएडवांटेज बताता हूं। It's not a ultimate truth. Ultimate truth is one which you will get in Gita. This is not ultimate truth, this is my experience. So ये किताब में ये लिखा है, उसने ये बोला, वो ट्रेडर ने ये बोला, वो उनका सच है, ये मेरा सच है, ये फर्क है। हाँ, सो वो भी गलत नहीं है, मैं भी गलत नहीं हूँ, वो इस, उसका एक्सपीरियंस है, ये मेरा एक्सपीरियंस है। So there can be people who debate on this that if you are new you should do intraday, this that blah blah, but I don't think so. Anyways, आगे जाने से पहले मुझे याद आया विद दिस कि आप अभी जो नेक्स्ट इवेंट होगा वो अप्रैल में है, तो आपको अगर सीखना है हमसे तो अप्रैल वाले इवेंट अटेंड करना, लेकिन उसके पहले चार महीने का ट्रेडिंग कोर्स है। सो इट्स लाइक तीन चार महीना ट्रेडिंग कोर्स, मतलब अप्रैल तक, अप्रैल खत्म होगा कोर्स। सो दो तीन चार महीना डिपेंड्स ऑन आप कब रजिस्टर करते हो, फिर दो दिन का इवेंट और बाद में ये। सो ये दोनों चीज का fees is one zero five zero with hundred percent money back guarantee. आप बोलोगे इतना कम फीस क्यों, उसके लिए ये वीडियो देखना, डिटेल भी और फीस भी सब कुछ इसमें पता चलेगा, पेमेंट प्रोसेस सब कुछ। Awesome. So habit of over trading, अगर आपको बहुत ज्यादा ट्रेड करने की आदत है, आप फ्री बैठे हो सवा नौ से साढ़े तीन और बस ऑर्डर ही पंच करे जा रहे हो, इंट्राडे में तीन से चार से पांच ट्रेड के ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं होता, और पांच ट्रेड भी मैं ज्यादा बोल रहा हूं, तीन ट्रेड इज आइडल, चार ट्रेड, पांच ट्रेड इज एक्सट्रीम ट्रेडिंग, पांच के ऊपर इज क्राइम। क्राइम को हिंदी में क्या बोलते हैं? गुनाह। हाँ, पांच ट्रेड के ऊपर इज गुनाह। सो पांच इज हाईएस्ट, पांच के नीचे होने चाहिए। सो अगर आपको ओवर ट्रेडिंग का हैबिट है, intraday is not for you. Greed trading, बहुत बार लालच होती है हमें ट्रेड करने की, पैसे बनाने की। आपको सीधा ऑब्वियसली हम मार्केट में पैसे बनाने आते हैं, हाँ बाबा मैं ही बोलता हूँ पासबुक में एंट्री बनाओ, लेकिन एक होता है लालच और एक होता है सिस्टम। दोनों में जब फर्क समझ आएगा देन आप एक नेक्स्ट स्टेप पे आओगे ट्रेडिंग में, and then I will tell you welcome to the professional traders club. But then हाँ, ये जरूर है that don't trade with greed, trade with system, trade with method. अगर ग्रीड ट्रेडिंग कर रहे हो, स्टॉप इंट्राडे। इसके बाद में taking loan and doing intraday, again a big crime. Recently एक मेल आया था हमें कि मेरे पास बीस हजार है, मैं और लाइक uh, लोन लेकर के ट्रेडिंग करना चाहता हूँ, and I am like it's crazy, means absolutely no, you can not make money with loan. करोड़ों में से एक आदमी बना सकता है, बट then It's not advisable to do that. Then incomplete knowledge, थोड़ा यहां से सीखा, थोड़ा वहां से सीखा, प्रैक्टिस किया नहीं किया, सीधा हीरो बन के जंप मार रहे हैं, don't do that. Then who have capital more than 15 lakhs. Again, this is very debatable topic, very debatable topic, but just I am giving you my perspective. फिर आप अपना दिमाग लगाओ उस पे, ठीक है। डोंट थिंक कि मैं like rather than thinking Siddharth सही बोल रहा है या गलत बोल रहा है, take Siddharth Siddharth perspective and with Siddharth's perspective add your own thought process and then take your decision, ठीक है। सो बेसिकली मेरा बोलने का मतलब यहाँ पे यह है that if you have 15 lakh rupees, you should focus on more of a positional trades, more of a investing, more of a, uh, swing trading, because आप पंद्रह से तीस पैंतीस लाख आपको बनाने हैं इनिशियल फेज में। एक बार आप तीस पैंतीस पे पहुंच गए फिर आप फ्यूचर्स चालू कर सकते हो, और ये सारी चीजें पैसिवली हो सकती है। जो मैं लाइक इंट्राडे करोगे, आपका गोल क्या है, महीने का लाख रुपए बनाना है या दो लाख रुपए बनाना, तो उसके जगह पे थोड़ा सा कट लो, कट मतलब दो लाख नहीं बनेगा, अस्सी हजार बनेगा, ठीक है, बट पैसिव बनेगा, सिर्फ दिन की पंद्रह मिनट लगेगी। ऐसा कुछ सोच के अगर आप दिमाग लगा पाओ और अपने समय को श्रिंक कर पाओ मार्केट में, तो वो बड़ा पैसा है। एक बार आप पंद्रह से तीस पैंतीस पहुंच गए फिर आप फ्यूचर में ट्रेड कर सकते हो। लेकिन again coming back to the point, मैं पंद्रह से ज्यादा इंट्राडे करना इसलिए बोल रहा हूं that you have money, so you can build your capital passively, हाँ, ठीक है। अब अगर आपको इंट्राडे करना ही करना है तो वो केस में what I will recommend you, पंद्रह बीस लाख रुपए है तो उसमें से तीन चार लाख रुपए से आप इंट्राडे करो या फिर ऑप्शंस करो इंट्राडे, एंड बाकी के पैसे लॉन्ग टर्म में यूज करो। Again that's my personal belief system, ये मैं जनरली लोगों को सिखाता हूं, बताता हूं, इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूं सच। देन किन लोगों को इंट्राडे करना चाहिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये सारे जो नेगेटिव पॉइंट्स है आप कह सकते हो, या तो इनको नहीं करना चाहिए, बट देन नेक्स्ट जो मैं बताने वाला हूं उनको करना चाहिए। सो पे अटेंशन, बिकॉज अगर आप नहीं करने की कैटेगरी में आते हो और आपको करने की कैटेगरी में जाना है तो ये आपको यही पॉइंट काम आएंगे। ऑसम। फर्स्ट इज पेशेंस, जिसका बहुत अच्छा है। सो ऑब्वियस ही बात है, अगर आपको इंट्राडे ट्रेड करना है तो आपको पेशेंस डेवलप करना पड़ेगा। पेशेंस कैसे डेवलप करना है उसके लिए आपको गूगल करना पड़ेगा, यूट्यूब करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, किताबें पढ़नी पड़ेगी, मेडिटेशन करना पड़ेगा, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, करना पड़ेगा। बट अगर आपको intraday trading करना है तो ये करना पड़ेगा। Patience. So if you have good patience in life, awesome, intraday is for you. Then a stable bulletproof mindset. मैंने रिसेंटली एक video बनाया था bulletproof mindset के ऊपर, that how I make money or something like that.
उसमें मैंने इस चीज़ पे थोड़ी सा अच्छे से बात करी थी that if you can have a stable mindset, happy mindset, who is like जिसको इमोशंस एंड एक्सटर्नल इवेंट से फर्क नहीं पड़ता है, तो वो इंट्राडे में बहुत ज़्यादा काम आता है। अगर आपका वो स्टेबल माइंडसेट नहीं है, इमोशंस बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन होते हैं, सो मे बी पहले आपको वो स्टेबल माइंडसेट करना पड़ेगा और बाद में आना पड़ेगा, एंड आपका पहले से स्टेबल माइंडसेट है तो इंट्राडे आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसके बाद में afford to give time, obvious ही बात है, अगर हमें इंट्राडे करना है तो टाइम देना पड़ेगा। अगर आपको टाइम नहीं है आपके पास तो इंट्राडे नहीं है आपके लिए, अगर टाइम है तो इंट्राडे है आपके लिए। ऑसम। फिर if capital between five one two five lakh, आपके पास सिर्फ अगर लाइक पचास हजार लाख रुपया, दो लाख रुपया है, देन इंट्राडे ही एक ऑप्शन बचता है जहां से आप एक अच्छा कैपिटल ग्रो कर सकते हो, अगर टाइम है तो। अगर टाइम नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है हमें इन्वेस्टमेंट पोजिशनल या स्विंग पे आना पड़ेगा। Nothing is bad, nothing is wrong, but then if you have time, if you have that capital, less capital, then you should go with this. इसके बाद में हाउसवाइफ, हाँ, आ, थोड़ा सा कड़वा बोलूंगा, अगर आप हाउसवाइफ हो तो आपको बुरा नहीं लगेगा तो बोलूं पक्का, देखो परमिशन लेके बोल रहा हूं। आ, सी, मोबाइल लेकर के इंस्टाग्राम स्क्रॉल करना, व्हाट्सएप पे रिप्लाई करना, स्टेटस रखना, पंचायत करना अच्छा है, बट कब तक, कितने साल? बीस तीस चालीस साल गुजर गए, अगले सिर्फ बीस तीस बाकी है शायद, वो भी ऊपर वाले की इच्छा होगी तो। तो क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि आप इंस्टाग्राम भी स्क्रॉल, स्क्रॉल करो और रील्स भी देखो और व्हाट्सएप पे भी रिप्लाई करो, लेकिन उसका एक टाइम सेट कर दो कि मैं वो रात को सिर्फ आधा घंटा करूंगी या दोपहर को आधा घंटा करूंगी, एंड बाकी का टाइम थोड़ा सा निकाल करके आप मार्केट में ट्रेड करो। पूछ रहा हूं, मतलब I am asking you a genuine question, I don't want to hurt you. मुझे पता है कि आपके पास घर का काम है, खाना बनाना है, बच्चे हैं, हस्बैंड है, उनका फैमिली है, उनके पेरेंट्स है, घर साफ करना है, खुद का काम है, आपके पेरेंट्स है, आपका बड़ा फैमिली है। I absolutely respect that and मुझे बहुत अच्छे से समझता है। हम्म, बट थोड़ा समय निकाल के कुछ ट्रेडिंग वेडिंग हो सकता है, पूछ रहा हूं, अगर हो सकता है सो कुछ फ्री वेबिनार वेबिनार रखे फीमेल्स के लिए, हाउसवाइफ के लिए। चलो कुछ प्लान करते हैं नेक्स्ट मंथ में ऐसा कुछ, बट अभी के लिए आप ये वाला वीडियो देखना, स्विंग ट्रेडिंग कैसे करें या स्विंग ट्रेडिंग से पैसा कैसे बनाए, ठीक है। Since you are housewife, I am assuming कि आप एक्सपर्ट नहीं हो, एंड सिंस आप एक्सपर्ट नहीं हो मैं आपको इंट्राडे करने नहीं दूंगा। हम्म, सो पहले आप स्विंग ट्रेडिंग वाली ये वीडियो देखो, सुकून से देखो, पैसे बनाओ। पाँच दस हजार जो हमने छुपा करके कबट के अंदर कहीं पे रखे हैं, उन पैसों को मार्केट में लगाओ और उन पैसों से ट्रेड करो एंड थोड़े पैसे बनाओ, पहले एक्सपीरियंस ले लो, बाद में और फंड्स आप, आ, मार्केट में लगा सकते हैं। आ, Hope that does not hurts you and that like you got my real intention what I'm speaking. Because uh, काफ़ी बार जब हाउसवाइफ हमारे पास सीखने आते, वो uh, जब ट्रेड करते, पैसा बनाते हैं, फिर एक लाइक मेल आता है या कभी मैसेज आता है, कभी फ़ोन पे बात होता है, कभी जूम पे मिलते हैं लोग, तो तब एक आता है कि Siddharth ऐसा नहीं था कि हस्बैंड पैसे नहीं देते थे या पैसों की कमी थी, लेकिन उसका पैसा लेके खर्चा करने में और खुद का पैसा कमा के खर्चा करने में वो दोनों लाइफ में बहुत फर्क है। And we feel really happy as a team that uh, because of our video, because of our content, because of our effort, uh, ये सब हो पा रहा है। आज लोगों की लाइफ रियल इम्पैक्ट आ पा रहा है। And for me real impact is passbook में एंट्री एंड मेंटली ग्रो होना या अच्छी जिंदगी जीना। That's my definition of growth. दो चीज क्या फिर से बोलता हूं, सुना, बहुत बहुत मस्त बात बोल रहा हूं मैं। एक पासबुक में एंट्री इज ग्रोथ, दूसरा मेंटली ग्रो करना इज ग्रोथ। आप अगर आ, संदीप के वीडियो देखते हो, you will grow mentally. हाँ, so for me that's growth mentally, and second this obviously relationship अच्छे होना सब होगा। अगर मेंटली ग्रो हो जाओगे तो वो सब is a part and parcel of life. So mentally grow होना एंड पासबुक में एंट्री, दो ही चीज है। सो uh, क्या बोल रहा था, भूल गया मैं, क्या बोल रहा था। हाँ, तो हाउस वाइफ के लिए सेशन रखते हैं। मैं आपको बोल रहा था कि ऐसे मेल मैसेज आते हैं कि आपके वजह से ये हुआ, and we feel really pumped and happy for that. And like बहुत लोगों को, कम लोगों को ये पता होगा दैट मैं यहाँ पे अकेला दिखता हूँ, ठीक है। I am single person here who is speaking. Her Friday को आता हूँ, चिल्लाता हूँ, सिखाता हूँ और जाता हूँ, बट then उसके कैमरे के पीछे जो इतनी बड़ी टीम है, जो मेरे यहाँ पे यहाँ पे लोग काम कर रहे हैं, जो दूसरी ऑफिस में लोग बैठे हैं, वो आपको नहीं दिखते हैं। जो मेल का रिप्लाई होना है, ऐप क्वेरी सॉल्व होनी है, सपोर्ट सिस्टम है, सपोर्ट टीम है, it's they are doing mind boggling crazy work behind the camera. हाँ, and because of this team आज जो इम्पैक्ट हो रहा है वो हो रहा है, जो लोग आ रहे हैं, जो पैसे बन रहे हैं, it's not a Siddharth Bhanushali but it's a team who is working behind the camera, जिनको शायद आपने आज तक कभी नहीं देखा है। Coming back to the topic and content, housewife, then uh, making consistently profit in swing trading. So अगर आप डेली चार्ट पे कंसिस्टेंटली पैसे बना पाते हो कुछ समय तक, कुछ महीनों तक, कुछ साल तक, then maybe you can think for intraday trading. So अगर आप ये कर लिए हो then you should start intraday trading, ठीक है। Next is two to five years experience of making money in market. कोई भी टाइप के मार्केट में, चाहे इन्वेस्टिंग हो, ऑप्शंस हो, पोजिशनल हो, स्विंग हो, अगर आप कहीं ना कहीं पे दो पांच साल पैसे बनाए हो कंसिस्टेंटली, देन आप अपना इंट्राडे में हाथ आजमा सकते हो। और एक चीज मैं बोलता हूं जो शायद मैंने इसमें लिखा नहीं है, ये पॉइंटर्स में है नहीं, आ, सो वो ये है दैट बहुत लोग इंट्राडे करते हैं, फेल होते हैं, and then they come to daily chart and they succeed, and उनको लगता है कि मैंने उनको कोई मैजिकल फॉर्मूला दे दिया। See, it's not magical formula. Intraday trading is for a typical specific people जिनका पेशेंस अच्छा है, माइंडसेट अच्छा है। So it's very rare combination in today's world. बहुत ही कम लोग हैं जो ये चीज कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ लोग इंट्राडे में फेल होते हैं। Then I give them daily chart and simple strategy and it just works. They make money and they say okay Siddharth thank you ये वो, एंड I am like मैंने कुछ नहीं किया भाई, ये रूल है, ये नियम है, ये विधि का विधान है, ऐसा ही होता है। मोस्ट ऑफ लोग को जब फेल होते हैं, go to daily chart, make money, then come back to intraday, it might work for you. आपके लिए फिर से शायद वो काम कर सकता है। So if you are not making money in intraday, daily chart, daily chart पे पैसे बनाओ, फिर इंट्राडे में आओ एंड देखो क्या होता है। डन, ऑसम। सो मेरे पास यही था आज के लिए। I am super happy and pumped to give you all this thing. आप मुझे बताना पूरे वीडियो में से आपको कौन सी बात अच्छी लगी, क्या अच्छा लगा, क्या नहीं अच्छा लगा, नेक्स्ट हफ्ते क्या देखना चाहोगे, क्या सीखना चाहोगे, क्या समझना चाहोगे। हाउसवाइफ वाला मेरे को एक आध वेबिनार जूम पे करने का बहुत अच्छा है, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है ये बताना। And I will meet you in the next Friday. Till that time be discipline, because discipline is one of the most important thing to make money in stock market.